जाड़े के समय में जब टेम्परेचर डाउन होता है 10 डिग्री से भी नीचे आ जाता है तो पान में बहुत बड़ी एक समस्या आती है कि पान के पत्ते ये जलने लगते हैं और ये पत्ते टूट कर धीरे धीरे गिरने लगते हैं। आपको ठंडक से इसे बचाना है। आप कैसे ठंडक से बचाएँगे? तो नवंबर का अंतिम सप्ताह या दिसंबर का प्रथम सप्ताह में आप बरेजा को नए पुआल से इसका छावनी कर लें। छावनी करने से क्या होगा कि जो टेम्परेचर में जो कमी आई है, वो आपका गर्माहट पैदा करेगी, तापमान को कंट्रोल करेगा। पहला तो ये है और दूसरी कि ठंडक के समय में आप पंद्रह दिन के अंतराल पर पान में हल्की सिंचाई ज़रूर करें। हल्की सिंचाई करने से जो सॉइल टेम्परेचर होता है, वो भी बढ़ता है, जो कि आपके पान के पत्ते अधिक ठंडक से जलने से बचाती है। और दूसरी चीज़ है, एक बाज़ार में प्लानोफिक्स करके दवा आई है, उसके छिड़काव करने से भी ये पान के पत्ते गिरने से आप बचेंगे। और साथ ही साथ आपको अधिक मार्केट वैल्यू मिले, मार्क बाज़ार में आपको पान की अधिक कीमत मिले, तो इस पर गौर करने की बात है कि जब पान के पत्ते मैच्योर हो जाएं, मैच्योरिटी की पहचान क्या है कि आपके पान के पत्ते धीरे-धीरे पीले और सफ़ेद होते जाएंगे, ये इस तरह से होते जाएंगे। अगर आप इस तरह के पत्ते अगर बाज़ार में ले जाते हैं तो आपको अधिक प्राइस मिलेगा, अधिक दाम मिलेगा। 200 पत्ते को एक ढोली बोलते हैं, यानी कि एक ढोली आपको 180 से 200 रुपये में मिलेंगे, अर्थात एक पत्ते के दाम एक रुपया आपको मिलेगा।